अब देख रहे निउस 24 साथ आपके मैं हूँ कवता सिंग जिस पाकिस्तान में सर्फ बम के धमाके ही सुनाई देते थे बहाँ बोल बम के नारे गुंजने लगे हैं जिस पाकिस्तान में हिंदू मंदिरों को चुन-चुन कर टागेट किया जाता था वहाँ अब शिवाले बनाया जा रहा है आखर कैसे हुआ ये चमतका है हजार साल पुराने शिवाले ने कैसे बदल दी है इमरान सरकार की सोच देखे इस रिपोर्ट के जर्ये पाकिस्तान में हर हर महादे पाकिस्तान में बम पर भारी बोल बम 72 साल बाद पाकिस्तान को आई बुद्धी शिव की शरण में पहुँचे इमरान खान स्याल कोट में फिर खुल गया शिवाला हजार साल पुराने मंदिर की जैकार पाकिस्तान में हर हर महादे पाकिस्तान का स्याल को हर हर महादेव के जैकारों से गुझ उठा है भारत पाक बटवारे के 72 साल बाद पाकिस्तान को सद्धी आई है पाकिस्तान की बदहाली और फटेहाली से परेशान इमरान खान अब मुल्क का बेडा पार करने के लिए शिव शंभू की शरन में पहुँच गए हैं देखिए ये स्याल कोट का वो एतिहासिक शिवाला है जिसका इतिहास हजार साल से भी पुराना है पर हिंदूओं की श्रद्धा का केंद्र होने की वज़े से ये शिवाला पाकिस्तान की आजादी के बाद से ही सुनसान पड़ा था ना कोई इसकी देख भाल करने वाला था ना कोई यहाँ पूजा पाठ करने वाला पाकिस्तानी हुकूमत ने भी इस मंदिर पर कभी ध्यान नहीं दिया पाकिस्तान के हर हुकमरान ने इस मंदिर की अंदेखी की बीते साथ दशकों में ये मंदिर कई बार चरम पंथी हमले का शिकार हुआ फिर भी इसका इकबाल कम नहीं हुआ और अब आखिरकार इम्रान सरकार को एस मंदिर की महिमा के आगे सिर्थ जुकाना पड़ा है क्या है इस मंदिर की महिमा कितना शांदार है इसका इतिहास कितनी खास है इसकी बनावट और किन किन संकटों से गुजरना पड़ा इस शिव मंदिर को सब बताएंगे आपको पर पहले ये जान लीजिए कि कहा है ये शिव मंदिर और इमरान सरकार ने इसे लेकर क्या बड़ा एलान किया है इस शिव मंदिर का नाम है शिवाला तेजा सिंग मंदिर ये मंदिर पाकिस्तान के स्याल कोट के कश्मीरी मुहला में है शिवाला तेजा सिंग मंदिर दस्वी सदी में बनाया गया था आजादी से पहले तर स्याल कोट के शिवाला तेजा सिंग मंदिर में भी देश के तमाम शिव मंदिरों की तरह ही जबर्ग दस्त रौनक रहती थी। सुबह शाम यहां बम भोले के जैकारे लगते थी। मंदिर की हर मंजिल पर हिंदू देवी देवताओं सी दरजनो एतिहासी और मनमोहक मूर्तियां लगी थी। पर भारत पात मटवारे और हिंदू मुस्लिम दंगों के बाद इस मंदिर की शोभा पर ग्रहन लग गया। तब से अब तक ये शुव मंदिर सुनसान और वीरान पड़ा था पर अब इमरान सरकार ने इस मंदिर को फिर से खोलने का एलान किया है। हिंदू समुदाए की ओड से मंदिर परिसर में हवन और यग्य किया गया। पूजा पाठ के लिए से आल कोट में बसे हिंदू समुदाए के लोगों को बुलाया गया। स्थानिय हिंदू नेताओं के साथ मुस्लिम नेताओं ने भी इसमें शिर्कत की और मिठाईयां बात कर मंदिर खुलने की खुशी का इजहार किया गया। समारोह की अध्यक्षता पाक श्राइन बोर्ट के उप्सचिव सैयद पराज अब्बास ने की। से आल कोट में रहने वाले हिंदू समाज के कई नेता और प्रतनीर ही भी यहां मौजूद रहे। इनमें जॉक्टर मुनववर्चंग, अमरनाथ रंधावा और पंडित काशी राम जैसे नाम शामिल थे। पंडित काशी राम को मंदिर में पूजा पाठ के लिए लिउप्त किया गया है। समारोह की शुरुवार पूजा पाठ से हुए। हिंदू समाज के लोगों ने हवन यग्य में आहूती डालकर मंदिर में धार्मिक संसकार किये। पंडित काशी राम ने हवन के बाद नारियल की आहूती दी। हवन के बाद ओम जैजगदीश हरे आर्ती का गायन हुआ और 72 सालों के बाद पूरा मंदिर परिसर एक बार फिर हर हर महादेव के जैकारों से गूँचू था। बता दें के शिवाला तेजा सिंग मंदिर को फिर से खोलने के लिए पिछले कई सालों से हिंदू संगट्षनों की ओर से मांग होती रही है। स्याल कोट जिला काउंसिल के पूरो मेंबर रतनलार और मने रमेश कुमार बंकवान ये मांग करते रहे थे। पाकिस्तान के हिंदू और फियस विभागने भी इसका समर्थन किया। जिसके बाद शिवाला की धार्मिक और एतिहासिक महत्व को देखते हुए पाक सरकार ने इस मंदिर को फिर से खोलने का फैसला किया। हाला कि दशकों तक बंद रहने की वज़े से ये मंदिर काफी खस्ता हाल हो चुका है और इसमें मौजूद देवी देवताओं की मूर्तियां भी गायब की जा चुकी हैं पर अब इस मंदिर की किस्मत चमकने वाली है। वादे के मताबिर पाक सरकार मंदिर की छट और गुफाओं का मरम्मत कराएगी। मंदिर के मजबूत पिल्गों को भी दुरुस्त किया जाएगा। मंदिर को फिर से रोशन करने में भारत की तरफ से भी मदद की जाएगी भारत से देवी देवताओं की मूतियां इस मंदिर में स्थापित की जाएगी जाहिर है देर से ही सही पर पाकिस्तान सरकार में जो कदम उठाया है उसका पाकिस्तान में रहने वाले हिंदू समुडाय के लोगों ने स्वागत किया है लेकिन असली सवाल सर्फ मंदिर के फिर से खुलने का नहीं है बलके यहां सुचारू तरीके से पूजा पाठ करवाने का है पाकिस्तान में जो हालात हैं उसमें हिंदूों को पूजा पाठ करने की छूट कम ही मिलती है ऐसे में पाक सरकार को ये तै करना होगा कि मंदिर खुलने के बाद इसमें पूजा पाठ के लिए हिंदू शद्धालों को बे रोक तोक आने जाने दिया जा और उनके हिभाज़त का दिया मुकंमिल बंदोबस्त किया जा पाक सरकार के निर्देश पर शिवाला तेजा सिंग मंदिर की चाबी सियाल कोट के हिंदू समुदाय के लोगों को सौब दी गई है मंदिर में पूजा पाठ की आपचारिक शुरुवात के बाद अब इसकी मरम्मत का काम भी तेजी से आगे बढ़ा है लेकिन फिलाल मंदिर की हालत इतनी खस्ता है कि खुद पाकिस्तानी भी इसे देख कर शर्मसार हो सकते हैं जितना प्राचीन इतिहास उतनी ही खोपसूरत बनावत शिवाला तेजा सिंग मंदिर की सबसे बड़ी खासियत इसका अनूठा वास्तुशिल्प है जो इतने जरजर हाल में भी सैक्रों सैलानियों की पसंदिदा जगे बनी हुई है खजुराहो और दक्षिन भारत के मंदिर की तरह ही शिवाला तेजा सिंग मंदिर का शिल्प भी बेजोर माना जाता है खास कर इसके पिलर और गुम्बत से लेकर छटों की बनावत तक बहतरीन है मंदिर के दरो दिवार पर भव्य नकाशी और चितरकारी तो दिल को च्छू लेने वाली है दस्वी सदी में जब ये मंदिर बना तो इसमें दरजनों बड़े बड़े पिलर बनाय गये थे मंदिर में प्रवेश करने के लिए इन ही पिलरों के बीच मुख्य प्रवेश द्वार बनाया गया था ये मंदिर कई मंजिला है जिसके हर माले पर कभी हिंदू देवी देवताओं की दुरलब मूर्तियां हुआ करती थी पर 1947 में भारत पाक मटवारे के बाद ये मंदिर भी सामपरदाई खिंसा और नफरत की भेंच चर गया स्याल कोट के बेहत पौश इलाके में होने के बावजूद इस मंदिर की ओर कभी किसी का ध्यान नहीं गया हाँ पाकिस्तान के कला पसंद कुछ लोगों की नजर में ये हमेशा दहा तभी तो आज भी पाकिस्तान के कई यूट्यूब ब्लॉगर्स के एजंडे में इस मंदिर का स्थान सबसे उपर है ये पाकिस्तानी ब्लॉगर्स अपने दोस्तों की फर्माईश पर शिवाला तेजा सिंग मंदिर का हाल जानने निकला पर जब वो इस मंदिर के परिसर में पहुँचा तो इसकी हालत देख कर खुद भी हैरान दह गया इतना भव्द मंदिर और इतनी बुरी हालत हजारो साल पुराना ये मंदर है वो कि इसकी मुक्तलिफ दवार में तमीर होती रही है रेनोवेट होता रहा है लेकिन अब चुके यहां से हंदू किम्यूनिटी माइग्रेट कर चुकी है ज्यादा तर और जो रिसेंट ली स्याल कोट में लोग मजूद हैं वो भी न्यू नए मंदर तमीर होने की वज़ा से उनकी इबादत के लिए जाने का पुजान महाँ प्या है यहां पे 92 के बाद मेरा नहीं ख्याल कि किसी भी तेहवार के मौके पर कोई गिलो कम्यूनिटी यहां पे आई है बगी अमारत पुरानी है साफ आगाते लोग सुर्का शकार भी रही रही है 1992 के बाबरी मस्जित कांड के बाद तो मुस्लिम कटरपंथियों ने बम धमाखा करके इस मंदिर के कई पिलर उड़ा दिये जिसके बाद डर की वज़े से यहां हिंदूओं का आना जाना और भी कम हो गया और मंदिर की हालत और खराब हो गई फिलहाल इस मंदिर के स्थिती यह है कि यहां आसमाजिक तत्मों का जमावड़ा रहता है शरारती लोग ना सिर्फ इस मंदिर को लगातार नुकसान पहुँचाते रहे हैं बलकि इसके खूपसूर्ती को भी खराब करते रहे है सोचिए इतने पुराने और एतिहासिक मंदिर को कहां तो संभाल कर रखने की जरूरत थी और कहां पाक सरकार की बेरुखी और कट्टर पंथियों की नफरत ने इसे बियाबान बना दिया अच्छा यार मैंने बड़ी जगएं गूमी हैं दुनिया के बड़े एडियाज में गया हूँ इवन कि पाकिस्तान के बहुत सारी सीटीज में गया हूँ नोर्थन एडिया सारे गूम ली हैं पर इतना बदनसीब शेहर मैंने आज तक नहीं देखा जितना सियाल कोट सुना अपने खुद पाकिस्तानी भी मानते हैं कि तेजा सिंग मंदिर को संभाल कर रखपाने में नाकाम सियाल कोट से बदनसीब शेहर दूसरा कोई नहीं पाकिस्तान का ये ब्लॉगर भी इस मंदिर की हालत देखकर उतना ही दुखी है जितना कोई भी हिंदू शद्धालू होगा कि ये सियाल कोट बड़ा बदनसीब सा शेहर है वो पता क्यों की है कि मैं जब भी कहीं भी गया हूना तो मैंने देखा है कि पाकिस्तान के शेहर भी अपनी हिस्टरी थोड़ी संभाल के रखते हैं पर सियाल कोट ने सियाल कोट की हिस्टरी की मत मार दिया 72 सालों की अंदेखी और हिकारत ने इस मंदित को खंडहर में तब्दील कर दिया और इसकी वज़े सिर्फ धार्मिक नहीं ऐसे लोगों की नादानी और बेवकूफियां भी हैं जो अपने इतिहास को सजो कर नहीं रख सकते किला भी इसी तरह पुढ़ान है कुछ 500 यह-1000 साल पुढ़ान है was a Hunting dieta सिहें और जब में गया था ना किला भी मुझे खंडर टायम मिला था जो कि हमारी हमारी एक सकाफ़et का हिसा है हमारी हिस्टory का हिस्टा है जिसको स c马 Cristaniya को प्रोमोट करना जाए् किला हूए मेरे ख्याल में जिन भी उदर जाते होंगे उनको भी टार लगता होगा और आज जिस जगह पर मैं आया हो ना यह टेंपल है और यह एक हजार साल पुड़ान है यह शिवजी टेंपल है हिंदू का टेंपल था जब इंडिया पाकस्तान एक थे उससे भी पहले का टेंपल है श और शाम को वो इधर बैठ के सुनाब मंदिर परिसर में नशे बाजी जुए बाजी और भी न जाने क्या-क्या सवाल है कि जब सरकार और प्रशासन ही ऐसी इमारतों की सुद नहीं लेगी तो आम लोग इसे लेकर क्यों संजीता होंगे देखिए तेजा सिंग मंदिर की जिए एंट जो जितनी भी मुगल हकोमत के दोर में लगती थी और यह तनी चोटी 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 शोटी एंट है और यह वो एरिया जहां पर स्याल कोट कम्यूटी के जितने भी नशेयां वह आगे बैठते है और आपना खाना पीना इधर करते हैं इधर से स्मेल बहुत आ या गंदी कभी सफाई नहीं की यह जहां मुर्तियां वगड़ा पड़ी होती थी अच्छा कुछ दिन पहले तक मुझे सिरफ लगता था कि सेलकोर्ट में गुमने वाली जगा कोई नहीं है लेकिन अब दशकों तक उपेखशित और हाशिये पर रहने के बाद इस मंदिर में फिर से रौनक लोटने वाली है कुछ दिन पहले पाकिस्तानी पिएम इमरान खान के निर्देश पर सियालकोर्ट के ही 500 साल पुराने गुर्दवारे बाबेदी बेर को सिख शधालों के लिए खोलने का निर्देश जारी किया गया था और दो जुलाई को शिवाला तेजा सिंग मंदिर की चाबी भी सियालकोर्ट के हिंदूओं को सौम दी गई अब पाक सरकार की मदद से हिंदू संगठन खुद इस मंदिर की देखरेख और मरम्मत का काम करेंगे ब्योरा रिपोर्ट न्यूस 24